हेलो स्टूडेंट्स, अभी तक हम लोगों ने देखा है ऑर्गन डोनेशन इन इंडिया के बारे में, जहां हम लोगों ने देखा था कि कौन-कौन से ऑर्गन डोनेट किए जा सकते हैं, ऑर्गन डोनेशन में क्या-क्या चैलेंजेस आ रहे थे और इसका क्या सॉल्यूशन है, कैसे ऑर्गन डोनेशन को प्रमोट किया जाए। उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि आईएसओ बिल के बारे में, जो अभी रिसेंटली लोकसभा से पास हुआ है ये बिल, आईएसओ बिल यानी इंटर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन बिल, ठीक है। इसके फीचर्स के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। उसकी, उसी से हमें एक टॉपिक मिला था इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड के बारे में, जहां हम लोगों ने देखा था क्या इंडिया को ऐसा नीड है कि आर्मी, नेवी और एयरफोर्स को मिला के एक नई फोर्स बनाई जाए, इसकी क्या नीड है, अगर ऐसी नीड है तो इसके क्या एडवांटेजेस होंगे ऐसे फोर्स के, और अगर ऐसा फोर्स सेटअप किया जाए तो क्या क्या उसमें चैलेंजेस आएंगे। इन चीज़ों का हम लोगों ने डिस्कस किया था। ऐसी ही चीज़ें UPSC पूछी, पूछती है, एनालिटिकल क्वेश्चन कि आप फ्यूचर में होने वाले चीज़ों को लेकर कुछ डिसीजन ले सकते हैं कि नहीं, कितने अवेयर हैं आप, ठीक है। आज का हमारा टॉपिक एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, deoxygenation in water bodies, ठीक है। ये biodiversity और environment का एक अच्छा टॉपिक है जो कि जी एस थ्री में कवर होता है। इसमें हम लोग देखेंगे deoxygenation इन रिवर, उसके क्या-क्या इम्पैक्ट होंगे और इसके क्या-क्या सॉल्यूशन है, ठीक है। तो पहले हम लोग डिस्कस करते हैं कि deoxygenation होता क्या है। तो it refers to the reduction of dissolved oxygen, मतलब पानी में जो घुले हुए oxygen होते हैं उसकी कमी हो जाने को deoxygenation कहते हैं, ठीक है। अब ये क्यों होते हैं, why this happens? This decrease in oxygen availability can occur due to various natural and anthropogenic factors. ये बहुत सारे नेचुरल और एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर्स के कारण होता है। एंथ्रोपोजेनिक मतलब क्या होता है कि ऐसे चेंजेस जो इंसानों के द्वारा environment पर असर डालते हैं, जैसे एंथ्रोपोजेनिक यहाँ लिखा हुआ है, environmental change caused by people either directly और इनडायरेक्टली, इसको हम लोग बोलते हैं एंथ्रोपोजेनिक। तो पानी में oxygen की कमी हो जाने को हम लोग deoxygenation बोलते हैं, ठीक है। और ऐसा क्यों होता है, इसके बहुत सारे प्राकृतिक और मानवीय कारण है, ठीक है। इसके कारण क्या होता है, it disrupt the balance necessary for the survival of aquatic organism, ठीक है। तो अब देखते हैं कि इसके इम्पैक्ट क्या-क्या हैं। अगर deoxygenation होगा तो इससे क्या प्रभाव पड़ेगा, इसके क्या इम्पैक्ट होंगे, ठीक है। तो इसका पांच पॉइंट्स यहाँ लिखा हुआ। पहला है aquatic लाइफ, इससे जो भी aquatic जीवन होंगे, जो जलीय जीव होंगे, उनका प्रभाव पड़ेगा, वो उन्हें सांस लेने में उन्हें oxygen की कमी होगी, पहला चीज़, उनके लिए ये डेड जोन बन जाएगा, ठीक है। दूसरा जो प्रभाव पड़ेगा वो शिफ्ट इन स्पेसीज डिस्ट्रीब्यूशन, जैसे जहाँ भी फेवरेबल कंडीशन मिलेगा वहाँ ज़्यादातर स्पीसीज चले जाएंगे, तो ये शिफ्ट हो जाएगी चीज़ें। जैसे जहाँ oxygen की कमी होगा वहाँ से जलीय जीव निकल के जहाँ oxygen ज़्यादा मात्रा में मिले वहाँ चले जाएंगे वो लोग, तो ये क्या होगा, ये डिसरप्ट करेगा इकोसिस्टम को, बैलेंस बिगड़ जाएगा।
और इसका इफेक्ट क्या होगा कि डोमिनेंस ऑफ इन्वेसिव स्पीसीज। अब इन्वेसिव क्या होता है? इन्वेसिव मतलब स्प्रेडिंग वेरी क्विकली। आ, कुछ समय पहले एक न्यूज़ आई थी कि मांगुर मछली पे रोक लगा दी गई थी। क्यों? क्योंकि जिस भी तालाब में मांगुर मछली को डाला जाता था ना, सिर्फ वही रहती थी, बाकी मछलियों को वो सब खा जाते थे, मतलब कि उनका डोमिनेंस हो जाता था वहाँ पे। तो ये बहुत ही खतरा है हमारे इकोसिस्टम के लिए। तो ये दूसरा प्रभाव पड़ेगा। तीसरा क्या है, हमारे हेल्थ पे प्रभाव पड़ेगा। ऑक्सीजन की कमी वाला पानी अगर हम लोग पियेंगे तो उसकी क्वालिटी कम होगी, वो हमारे लिए सेफ नहीं होगा वो पानी। तीसरा। चौथा क्या है, इकोनॉमिक इम्पैक्ट। अब ये हमारे इकोनॉमी पे भी असर डालेगी। कैसे? ये देखिए, ये फिशरी इंडस्ट्री को इफेक्ट करेगी, जिसके कारण इकोनॉमिक लॉस होगा फॉर फिशिंग इंडस्ट्री। तो देख रहे हैं, अगर क्वेश्चन मेंस में ऐसा आएगा तो हम लोग कितने तरह से इसको डील किए हैं। एक हो गया ह्यूमन लाइफ के बारे में, उसके बाद एक्वेटिक लाइफ के बारे में, फिर इकोनॉमिक, इकोनॉमिक सेक्टर हम लोग टच किए, फिर टूरिज्म, इससे टूरिज्म पे प्रभाव पड़ेगा। कैसे? रिक्रिएशनल अपॉर्चुनिटीज़ कम हो जाएंगी, उसके कारण टूरिज्म पे निगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। तो ये पांच तरह के इम्पैक्ट पड़ेंगे deoxygenation के कारण। और भी इम्पैक्ट हो सकते हैं, लेकिन पांच काफ़ी हैं, ठीक है। तो देखिए, अगर क्वेश्चंस कोई भी आए तो उसे हर तरह से जितने एंगल से हो सके उसे आप उस जितने एंगल से हो सके उस तरह से आप जवाब देने की कोशिश कीजिए, जितना ज़्यादा डाइवर्स कीजिए अपने आंसर को, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है? नहीं, अगर deoxygenation होता है तो हम लोग कैसे इससे बच सकते हैं? क्योंकि ये देखिए, आंसर कैसे लिखना होगा यूपीएससी में आपको, पहले उसका एक इंट्रोडक्शन देना होगा कि क्या होता है, फिर उसका बॉडी हम लोग लिखते हैं और फिर उसका कंक्लूजन। तो यहाँ कंक्लूजन में हम लोग क्या क्या कर सकते हैं कि जो इंडस्ट्रियल pollution है उसे कम करें। दूसरा क्या है, ग्रीन हाउस इफेक्ट को कम किया जाए। तीसरा, ग्लोबल पॉलिसी बनाई जाए कि ग्लोबल वार्मिंग को कम किया जाए। और चौथा क्या होता है, बेटर ड्रेनेज सिस्टम, मतलब कि जैसे आ, नालों या ऐसा मतलब प्रदूषित पानी होता है वो हम लोग सीधा नदी में बहा देते हैं, इस कारण भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है। तो इस चीज़ को अगर हम लोग फिल्टर कर लें उन पानियों को कुछ, तो कुछ हद तक हम लोग बहुत सारे पॉल्यूटेंट्स कम कर सकते हैं पानी में जाने से, रिवर में जाने से। तो उससे भी बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा। बहुत एक अच्छा सॉल्यूशन है कि हम लोग अपने ड्रेनेज सिस्टम को अच्छा इंप्रूव करें। तो ये चार वे फॉरवर्ड डाल देते हैं। अब वो टाइम हो गया आज के क्विज का, तो एक स्टैटिक क्विज हम लोग देखते हैं। सबसे पहले, union budget is always presented first in, union budget को कहाँ सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया जाता है? लोकसभा में, राज्यसभा में, ज्वाइंट सेशन ऑफ पार्लियामेंट या मीटिंग ऑफ यूनियन कैबिनेट। ये चार ऑप्शन हैं आपके पास, चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आ, अब एक करंट अफेयर्स के क्विज को देख लेते हैं। तो वो क्वेश्चन है कि which country is the leading exporter of basmati rice for the global market as of 2021-22।
आ, कौन सी देश जो है बासमती राइस का सबसे ज़्यादा एक्सपोर्टर है, ये बताना है। चार ऑप्शन है आपके पास, चाइना, इंडिया, ईरान या इसराइल। आप कमेंट करके बताइए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। इस 5 Min Lecture Series का एक ही एम है कि आप हर टॉपिक के बारे में थोड़ा बहुत जानते हो, एक अच्छा कंक्रीट चीज़ें जानते हो, ताकि किसी भी चीज़ के बारे में कुछ भी लिख सकें। ऐसा ना कोई टॉपिक आ जाए और आपका मतलब दिमाग बिल्कुल ब्लैंक हो जाए कि इसके बारे में क्या लिखें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।